ताजा तरीन खबरों को जानने के लिए अभी टाइप करें A1 News TV नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को दबाएं और नोटिफिकेशन के लिए दिये गए बैल आइकन पर क्लिक करें हमारे वीडियोज को लाइक, शेर और कमेंट करें नमस्कार आप देख रहें A1 News और मैं हूँ आपके साथ चेतना चौधरी आतिक रूप से पिछले लेकिन प्रतिबश शाली किर्किट खिलाडियों के लिए सुदामा प्रीमियर लीग 2020 किर्किट टूनमेंट का आउज़न राजधानी में 14 फरवरी से 11 मार्च तक किया गया जिसमें 16 टीमों ने हिस्सा लिया, वहें इसका फाइनल मैच रौशनारा क्लब किर्किट ग्राउंड पर खिला गया इस टूनमेंट के आउज़न की पहल एंच्यू, पीपल्स, राइट एंड, सोशल रिसर्च सेंटर के अध्यक्ष आसुतोष लोईया और निशीकांत शर्माने की देखे इस रिपोर्ट में रौशनारा क्लब किर्किट ग्राउंड पर सुदामा प्रीमियर लीग 2020 किर्किट टूनमेंट का फाइनल मैच चौब इस मार्च को शाम पाँच बज़े से आठ बज़े तक खेला गया प्रतिभा शाली किरकेट खिलाडियों के लिए सुदामा प्रेमियर लेग 2020 किरकेट टूनमेंट का आयोजन रासधानी दिली में 14 फरवरी से 11 मार्च तक किया गया जिसमें 16 टीमों ने हिस्सा लिया इस टूनमेंट के आयोजन की पहल NGO, पेपल्स, राइट और सोशल रिसर्च सेंटर ने की, जिसका उदेशया आर्थिक रूप से पिछले वर्क की प्रतिभाओं को अपनी प्रतिभा साबित करने के लिए एक मंच प्रदान करता है वैसे इस टूनमेंट को उद्गाटन विश्वकप विजेता कप्तान कपिल देव ने करनेल सिंग स्टेडियम में किया था इस दवरान पूर्व भारतिय क्रिकेटर अतुल वासन और प्रसार के अध्यक्ष आसुतोश लुहिया निशिकांत शर्मा भी मौजूग थे NGO People's Right and Social Research Center के अध्यक्ष आसुतोश लुहिया ने बताया कि इस टूनमेंट के लिए पूर्वी पश्चमी उत्री और दक्ष्री दिली से 16-23 आयू वर्क के 780 विवाओं ने ट्रायल में हिस्सा लिया था जिससे 300 खिलाडियों को चुना गया था इन खिलाडियों को अतुलवासंच, संजीव शर्मा और के हरी हरन जैसे दिगजों ने परिशिक्षन दिया था वहीं टूनमेंट के बाद 16 सुदामा चुने गए इसके अलावा टूनमेंट में सुदामा के लिए BPL और EWS फर्मान पत्र अनिवाले किया गया था Bureau Report A1 News